ये इंटरनल डेमोक्रेसी नहीं है, ये Internal Indiscipline है, इसको इंटरनल डेमोक्रेसी नहीं बोलते हैं। देखिए, <clears throat> ये बहुत ओवरवेलमिंग जीत रही है कांग्रेस को, और मुझे लगता है कि कांग्रेस ने शायद इतनी तैयारी नहीं की थी कि भाई इतने बाराती आ जाएंगे, और जब बारात में ये पता ना हो कितने बाराती आएंगे तो अफरा तफरी मच जाता है, खाना पीना हर चीज़ कम होना शुरू हो जाता है। कुछ भी हो, कांग्रेस या बीजेपी के लोग कुछ भी बोले, लेकिन ये सिंपल सिंपल ये चीज़ दिखाता है कि इंटरनल डिसिप्लिन और ये बहुत सारी चीज़ें जो एक पार्टी में होनी चाहिए, और जो ये क्लेम करे कि हम पूरे देश पे जो है सरकार बनाना चाहते हैं, शासन करना चाहते हैं, एक छोटे से स्टेट में अगर इस चीज़ का डिसीजन नहीं हो पा रहा है कि सीएम कौन बनेगा, तो देश जब आप चलाएंगे तो इतनी चुनौतियां रहेंगी, वहां डिसीजन कैसे होंगे?
हम्म।
यही Indiscipline तो हर जगह दिखेगा। और ये जो डीके शिवकुमार, मान लीजिए डीके शिवकुमार जी को मुख्यमंत्री नहीं बनाते हैं, सिद्धारमैया को बना देते हैं, एक दो दिन में जो भी फैसला हो जाए, ऐसा नहीं है कि यह मामला शांत हो जाएगा।
हम्म।
खुद कांग्रेस के ही लोग अपनी ही सरकार को नहीं चलने देंगे और परफॉर्म नहीं करने देंगे, यानी राज्य का विकास बाधित होगा। ये लोग इसको बोल सकते हैं ये इंटरनल डेमोक्रेसी है। सर, ये इंटरनल डेमोक्रेसी नहीं है, ये Internal Indiscipline है, इसको इंटरनल डेमोक्रेसी नहीं बोलते हैं।
जी।
डेमोक्रेसी में एक दूसरे को चुनौती नहीं दी जाती है, वहां बैठ के विचार किया जाता है, छीछा लेदर नहीं होती है, और इमीडिएटली डिसीजन आ जाता है।
हम्म।
यही कांग्रेस पहले जब जीतती थी तो आधे घंटे की मीटिंग में डिसीजन हो जाता था, वो, वो डिसिप्लिन होता था, वो डेमोक्रेसी होती थी।
ठीक, ठीक है।